लेकिन नवाश्रीफ के बारे में एक बात उसकी बिल्कुस दुरुस्त है कि ये ग्रेटर पंजाब बनाना चाहते हैं इनके नजीख पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं खचाकच बरेब दोस्तों पाकिस्तान के मसूर पॉलिटिकल एनलिस्ट ऐजा कॉमेडियन फेमस है इन इंडिया उनका एक वीडियो आया है जैधामिद जैधामिद ने आरोप लगाया है कि भारत की तरप से पाकिस्तान में एक पार्टी के पॉलिटिकल वर्कर लड़ाई करेंगे ये पॉलिटिकल वर्कर बिलॉंग करते हैं नवासरीप की पार्टी को जब इंडिया पाकिस्तान की वार होगी तो ये पॉलिटिकल वर्कर पीछे से पाकिस्तान आर्मी को मारेंगे इनका यह रियक्शन आया था जैद हामित का पाकिस्तान में जो गुजरावाला में all parties all parties का जो धर्ना या जो जलसा हो रहा है जो इम्राण खान के खिलाफ हो रहा है उस पर नवाज सरीब की speech थी नवास सरीफ ने लंदन से वीडियो कांफरेंसिंग की जएरे एक स्पीज दी थी उसको लेकर इनका एक रियक्शन है तो चलिए दोस्तों वीडियो की और मरते फिर आप से मिलते हैं आखरी में इस खांदान की क्या क्रेडिबलिटी है इसको तो 2001 में फांसी हो जानी चाहिए थी जिस तरह शेख मुझीद को 1967 में फांसी हो जानी चाहिए थी आफ ते 1967 में फांसी नहीं भी उस फांसी ने मुल्ब तोड़ दिया अब ये दूसरा पुजीबुर रहमान है ये दूसरा अल्टास हुसान है और ये अब जिसके बारे में मैं सिर्फ एक बात जर्दारी की बजरुस्त तस्लीम करता हूँ को कि वो खुद एक परले दर्जे का ड़क्त हुए लेकि नवाशरी इसके बारे में एक बात उसकी बिल्कु दुरुस्त है कि ये ग्रेटर पंजाब बनाना चाहते है ये इनके नजदीक पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं है इनके नजदीक पाकिस्तान तोड़कर ये पंजाब के वाइसरोई बनना चाहते है काफी इनको कोई तालुख बलूचिस्तान से प्रंटियर से सिंसे कोई वस इस तरह जरदारी में मेमो गेट में पाकिस्तान तोड़ कर सिंद अलग करने का प्लान बनाया था इसी तरह नवास शरीफ पंजाब अलग करना चाता है ये इसी बात के बीच में एक लकीर आ गई है हम एक जैसे लोगे आलु गोल तुम भी खाते हैं ये इसका खांदानी नजरिया ये नजरियाती तखरीब कार भी है और अब मैं आपको स्थाफ बता रहा हूं कि अब अगर इंडिया पाकिस्तान पर हमला करेगा उसमें ये नवास शरीफ के लोग पाकिस्तान के खिलाफ लड़ेंगे नोट कर ले मेरी बात आपकी आप ये कैसे यकीन से कह सकते हैं वो अलेक्टिड मेंब्रान है उनके टोटल नेशन सम्मली और इदर पुझाव सम्मली में मिलाकर हंगर से ज्यादा से जड़ से ज़्यादा सीपे हैं मुझीब शेख मुझीब रह्मान के अलेक्टेड मेंबरान नहीं थे बनो पाकिस्तान की इसेंबली में क्या वो सारे अलेक्टेड मेंबरान मुक्ति बहनी के नहीं थे क्या शेख मुझीब ने भारत के साथ मिलके अगरतला साधिश नहीं की थी इस नवाज शरीफ के बात में जुरत नहीं है अतनी के धंकियां दे सके जिस तरह कल इसने आर्मी कीफ और डीजी आइसाई को दिये जब तक इसके पीछे इसराईल ये इंडिया ना खड़ाओ इसको कैरेंटी भी रही है कि आप खुल के अबर करें पाकिशार ना खड़ाओ के करीब वहां पर बैठकर तक्रीरे करता रहा यहां पर सिस्टम को मुफरूज बना के रखा गया अब आके जब उसने वो खुल कर सामने आया तो तो तूटी है तो इसी तरह अगर नवाज शरी भी करना शूरू कर देंगे तो स्वाल या निशान तो रहेगा पाकिस्तान की अदालतों का मुकमल फेलियर है पाकिस्तान की अदालते मैं अपसाफ कहूंगा कि टीस जस्टिस ने अब तक नोटिस क्यों नहीं लिया नवाज शरीव की तक्रीर का पाकिस्तान की अदालते अपने अपने आप दिखाई नहीं गई पाकिस्तान की अदालतों पर अगर पाकिस्तान की अदालते इंसाफ नहीं कर सकती तो मैं बड़े मौदबाना तरीके से कि इस जस्टिस से कहूंगा कि तराजू किसी खौंचे वाले को दे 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 वो बिचा रालू तो उलेगा उसे इंसाफ करें इंसाफ पाकिस्तान अगर तबा होगा अल्ला ना करें नुक्सान उठेगा तो उस ना फौज की वज़ा से ना हुकूमत की वज़ा से इसलिए के अदलिया इंसाफ नहीं कर रही इस जैसे डाकू को क्यो इतनी सहूरत दी गई है कि मुल्क से बाहर फरार कराया गया अदालती तरीखे के दर्जी आप लज़ाम देते रहें जिसको मर्भी फौज को हुकूमत को लेकिन फैसला अदालत ने किया लेकिन अब अदालत ये भी तो कह रही है ना अदालती जो पाकिस्तान के गद्दारों को फरार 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 को देखा अब इस वीडियो को देखकर आपको समझ में आ रहा होगा जैद हमिद किस तरीके की बाते करते हैं जैसल जैद हमिद का ये रियक्शन नवाज शरीप की स्पीच को लिए कर था जो उन्होंने लंदन में बैटकर गुजरावाला में जो पाकिस्तान की आल पार्टीज का जल्सा हो रहा है उसमें संबोधन किया था उसमें नवास सरीब ने सीधे सीधे पाकिस्तानी आर्मी पर ब्लेम लगाया था कि इमरान खान को कैसे पाकिस्तानी आर्मी ने जिताया और इमरान खान को कैसे पाकिस्तानी आर्मी का सपोर्ट है और नवास सरीब ने ये भी बताया उस डिवेड में कि उन्होंने ये बात बो उन्होंने बोला कि पाकिस्तानी प्रधान मंत्री नवाज सरीप की पार्टी के वरकर भारत के लिए काम कर रहे हैं अगर भारत पाकिस्तान का युद्ध होता है तो प्रधान मंत्री नवाज सरीप की पार्टी के वरकर पाकिस्तान के खिलाफ लड़ेंगे इंडियन आर्मी के support में लड़ेंगे ऐसा कुछ नोंने आरूप लगाया दोस्तों आप इनकी बातों से अंदाज अलाजगा सकते हैं कि इनका मानसिक संतुलन और इनका जो विसली सर्ण होता है कि सिस्थर का होता है उसे केवल enjoy ही किया जाता है seriously नहीं लिया जाता है और enjoy करके मज़े लिये जाते हैं तो आप भी कमेंट में अपने मज़िदार कमेंट शेयर करें और प्लीज चनल को सब्सक्राइब करें शपोट करें झाल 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 झाल